नमस्कार, मैं विकास कुमार मिश्रा स्वागत करता हूं आपका दूरदर्शन के इस खास कार्यक्रम में जिसका नाम है नेपाल सेंट्रिक। दर्शकों, सच्चा मित्र बेहद ही खास होता है और अगर वह मित्र पड़ोसी हो तो वह संबंध और भी खास हो जाता है। ऐसे ही हम मैत्री संबंध की बात करेंगे। हम बात करेंगे भारत नेपाल मैत्री संबंध की, किस तरह से यह संबंध जो है मित्रता की ओर बढ़ा और जो संबंध है वो दिन प्रतिदिन किस तरह से प्रगाढ़ता की ओर बढ़ता गया, इन सब बातों की आज हम चर्चा करेंगे। और इस विषय पर चर्चा करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं सहायक आयुक्त केंद्रीय विद्यालय संगठन डॉक्टर अजय कुमार मिश्रा जी। सर, आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे इस खास कार्यक्रम में। सर, हम बात कर रहे हैं भारत नेपाल मैत्री संबंध की। अगर संबंध की बात करें, किस तरह से शुरुआत हुई और किस तरह से जो ये संबंध है वो घनिष्ठ होता गया, मैं चाहूँगा इस संबंध के बारे में आप बताएं।
हाँ, नमस्कार। भारत और नेपाल बेहद ही करीबी पड़ोसी देश हैं। भारत की तुलना में नेपाल का क्षेत्रफल कम है, लेकिन चारों तरफ से भूभाग से घिरा होने के कारण नेपाल भारत के साथ सहयोग और संबंध पे आर्थिक, सामाजिक, सांस्कृतिक रूप से जुड़ा हुआ है। भारत और नेपाल के संबंध प्राचीन काल से ही बहुत प्रगाढ़ रहे हैं। जहाँ तक धार्मिक बात है तो भगवान बुद्ध का जन्म लुम्बिनी में हुआ था, जो कि नेपाल में है, और भगवान बुद्ध की सारी यात्राएं भारत में संपन्न हुई। तो धार्मिक रूप से भारत और नेपाल सनातन काल से जुड़े हुए हैं। इसी तरह से आर्थिक दृष्टिकोण से हो, सामाजिक परिवेश हो, राजनीतिक परिवेश हो, एक दूसरे के निकटतम देश होने के कारण कहने के लिए दो अलग-अलग देश हैं, लेकिन सभी दृष्टिकोणों से भारत और नेपाल के विभिन्न क्षेत्रों में बहुत समानता है और उसी समानता के कारण भारत और नेपाल अभिन्न मित्र हैं और प्रगाढ़ता से इनके संबंध एक दूसरे से जुड़े हुए हैं। हम इन दूसरे को देश के नाम पे अलग समझ सकते हैं, लेकिन अन्य दृष्टिकोणों से अगर हम बात करें तो दोनों बहुत ही प्रगाढ़ संबंधों से जुड़े हुए देश हैं।
जी, अगर हम बात करें सर, जो संबंध है विकास योजनाओं में भी साथ देते हैं, तो भारत ने कई विकास सहायता प्रदान की है। मैं चाहूँगा उन जो विकास सहायता है उनके बारे में आप चर्चा करें।
आपने बा, बात की विकास की, तो नेपाल भारत से विकास के रूप में बहुत ठीक, भारत नेपाल के विकास में बहुत हद बहुत ज़्यादा मदद कर रहा है। अभी हाल में सतलुज जल विद्युत परियोजना पर हस्ताक्षर हुए हैं। उसी तरह तेसा में सेसा नदी पर जल विद्युत परियोजना लगाने की बात हो रही है। नेपाल में आधारिक संरचना, भवन निर्माण या अन्य जो भी उद्योग हैं उसके उसमें भारत का निवेश सबसे ज़्यादा है। भारत नेपाल को आर्थिक दृष्टिकोण से संपन्न बनाने की दिशा में अग्रसर है। और जब कभी भी जहाँ भी विकास की बात होती है, आर्थिक विकास जो नेपाल के विकास में योगदान करे, तो भारत उसका सबसे बड़ा साझेदार है। भारत नेपाल को विकास कार्य में सबसे ज़्यादा मदद करने वाला देश है और अलग और दूसरे तरह से भी मदद कर रहा है। जब भी वहाँ विपत्ति आई है, आपदाएं आई हैं, तो भारत ने नेपाल की मदद की है। लेकिन अगर आपदाओं को हम छोड़ भी दें तो नेपाल में विकास का 80 प्रतिशत योगदान भारत का ही है।
सर, अगर चुनौतियों की बात करें, रिश्ता मजबूत है, रिश्ता प्रगाढ़ है, तो उस रिश्ते को बरकरार रखने के लिए, उस रिश्ते को कायम रखने के लिए, मजबूत और बनाने के लिए कई चुनौतियों का भी कई बार सामना करना पड़ता है। तो क्या-क्या चुनौती आती है, मैं चाहूँगा उसके बारे में आप बताएं।
बिल्कुल सही कहा आपने। चुनौतियों की जहाँ तक बात है, जैसे जैसे दो मित्र, प्रगाढ़ मित्र विकास की दिशा में आगे बढ़ते हैं तो दोनों देशों का विकास होता है, साथ साथ दोनों देशों की महत्वाकांक्षाएं भी बढ़ती रहती हैं। और इस क्रम में आर्थिक हो, राजनीतिक हो या अन्य कोई कारण हो, वहाँ पर विभिन्न तरह की चुनौतियाँ आती हैं। अभी हमने देखा, जैसे भारत ने अभी मानसरोवर यात्रा के लिए एक रास्ता खोला, तो वहाँ पर भी कुछ चुनौतियाँ आई। नेपाल और भारत में मतांतर हुए, लेकिन हमारी दोनों सरकारों ने आपस में बैठ के उस मामले का हल निकालने की कोशिश की है। इसी तरह जल विद्युत परियोजना की जब बात आती है तो भारत के अलावा भी कई अन्य देश हैं जो नेपाल की सहायता में आगे आते हैं, लेकिन चूंकि हमारे संबंध घनिष्ठ हैं, बहुत पुराने संबंध हैं, तो हम उन संबंधों के आधार पे चाहते हैं कि नेपाल भारत को इन क्षेत्रों में प्राथमिकता दे और इसके लिए हम आगे बढ़ते हैं और नेपाल का इसमें हमेशा सहयोग मिला है। जहाँ तक रोल सड़क निर्माण की बात है, जल विद्युत परियोजना की बात है या भूकंप में सहायता की बात है, भारत ने विभिन्न देशों के मदद देने के बावजूद भारत ने नेपाल को आगे बढ़कर के सहायता दी है और भविष्य में भी देते रहेंगे। चुनौतियाँ आती रहती हैं, विकास है, नेपाल का भी विकास हो रहा है, वहाँ भी आ, सरकारें बदलती रहती हैं और इन बदलती हुई परिस्थितियों में सरकार बदलने के कारण चुनौतियाँ आती हैं, लेकिन धीरे-धीरे हम दोनों आपस में मिल बैठ करके दोनों सरकारों ने इन चुनौतियों का अस्थायी और शांतिपूर्ण समाधान खोजा है।
तो फिलहाल चुनौतियाँ तो आएंगी, जब विकास की बात होगी तो चुनौतियाँ तो होंगी ही, लेकिन उसमें उन चुनौतियों से कैसे बाहर निकला जाए ये हमने भी सीखा है, नेपाल ने भी सीखा है और चुनौतियाँ आती रहेंगी लेकिन इसका समाधान होगा।
जी जी। आपदाओं की बात की आपने, कई ऐसे आपदा हुए जिसमें भारत ने बढ़ चढ़कर जो हिस्सा लिया, साथ दिया है नेपाल का।
हाँ हाँ। साथ दिया, हाँ हाँ हाँ।
अगर भूकंप की ही बात कर ले तो भारत जो था वो सबसे पहला देश था जिसने मदद की जो है वो हाथ बढ़ाए थे। तो किस तरह से उस परिस्थिति में अलग-अलग आपदाओं में भारत ने साथ दिया है, अगर भूकंप की ही बात कर ले?
अभी आपने भूकंप का जिक्र किया। नेपाल में पिछले वर्षों में कई बार भूकंप आए हैं और एक बार बहुत भीषण भूकंप आया और नेपाल ने भारत से इसमें मदद करने की अपील की। लेकिन आपको यह जानकर के खुशी होगी कि नेपाल की के द्वारा अपील किए जाने से पहले ही भारतीयों ने बढ़ चढ़ के मदद की, चाहे वहाँ भूकंप के कारण जो क्षतिग्रस्त मकान हुए थे मलबा हटाने में हो, जान माल की क्षति हुई उसको बचाने में हो, या डॉक्टर्स भेजने में हो, दवाइयाँ भेजने में हो, या अन्य भोजन सामग्री उपलब्ध कराने में हो, अन्य कोई भी क्षेत्र हो, अन्य कोई भी कारण जगह हो, भारत ने नेपाल से सहायता मांगे जाने के पहले ही स्व स्वतः आपूर्त स्वतः आपूर्त होकर के नेपाल की सहायता की। न सिर्फ भूकंप की बात है, अन्य क्षेत्रों में भी भारत ने नेपाल की सहायता की है। अभी आपने कोविड का दौर देखा, कोविड नाइन्टीन में भी भारत ने नेपाल को मुफ्त में सहायता के तौर पे वैक्सीन उपलब्ध कराए। अफगानिस्तान में अभी संकट आया, अफगानिस्तान में सरकारें बदली, वहाँ राजनीतिक माहौल बहुत बिगड़ गया था, चारों तरफ अराजकता फैली हुई थी। उस समय वहाँ से फंसे हुए नेपाली नेपाल के लोगों को बाहर निकालना मुश्किल कड़ी चुनौती थी। उस समय भी भारत ने खुद से अपने अपने निवासियों के साथ साथ नेपाल के निवासियों को भी अफगानिस्तान से बाहर निकाला। यूक्रेन युद्ध में ही देखिए, नेपाली फंसे, नेपाल के लोग वहाँ फंस गए थे, नेपाली समुदाय के जो लोग थे यूक्रेन में फंसे हुए थे। भारत ने अपने लोगों के साथ साथ उन लोगों को भी यूक्रेन से बाहर निकाला और इस तरह से मदद की। तो मदद के मामले में भारत जैसा सलाहकार या अभिन्न मित्र नेपाल को के लिए और कोई दूसरा नहीं है। हमने हर समय नेपाल की, चाहे नेपाल ने कहा हो नहीं कहा हो, स्व आपूर्त मदद की है।
जी सर, कह सकते हैं भारत जो है एक सच्चे मित्र की तरह, अच्छे पड़ोसी की तरह, जब भी जो परिस्थिति उत्पन्न हुई है, कठिन से कठिन परिस्थिति उत्पन्न हुई है, उसमें भारत ने नेपाल का साथ नहीं छोड़ा, हमेशा जो है मदद की है और उस कठिन परिस्थिति से लड़ने का एक हिम्मत और एक ताकत प्रदान की है। सर, एक परियोजना की बात कर ले, योजना की बात कर ले, तो रामायण सर्किट जो योजना है कहीं ना कहीं वो भी भारत और नेपाल के संबंध को मजबूत दिखाने या मजबूत करने का प्रतीक है। तो मैं चाहूँगा ये है क्या योजना, मैं चाहूँगा उसके बारे में आप बताएं।
रामायण सर्किट योजना अभी फ़िलहाल में शुरू की गई एक योजना है, जिसमें भगवान राम के से संबंधित जितने जगह हैं, जितने स्थान हैं, वहाँ पे वहाँ पे लोगों को घुमाने का, उसको दर्शन कराने का का प्रोग्राम है। और इस योजना में कुल सत्रह शहर जो हैं, मुख्य शहर, ये जुड़े हुए हैं। इन जुड़े जाने हैं, सड़क मार्ग से हो, रेल मार्ग से हो, इनको जोड़े जाने हैं और इन स्थलों का लोगों को दर्शन कराया जाना है। इसमें भारत में पड़ने वाले जैसे सीतामढ़ी हो गया, अयोध्या हो गया और नेपाल में जनकपुर हो गया, तो इन सब जगहों को रेल या रोड से जोड़ करके लोगों को भगवान राम से संबंधित विभिन्न स्थलों का दर्शन कराया जाना है। इसी को रामायण सर्किट योजना कही गई है और इससे भी भारत और नेपाल के संबंध प्रगाढ़ होंगे। न कि न केवल राज संबंध प्रगाढ़ होंगे बल्कि आर्थिक फ़ायदा भी होगा, क्योंकि ये सभी जगह सैलानियों के लिए खुल जाएंगे, अधिक से अधिक सैलानी आएंगे तो आर्थिक फ़ायदा भी होगा, रोजगार का सृजन भी होगा और भारत और नेपाल के संबंध और प्रगाढ़ होंगे और धार्मिक भावनाएं और मजबूत होंगी। जी
जी जी। आ, सर, आपने चर्चा में एक बात की हाइड्रो पावर, तो हाइड्रो पावर परियोजना क्या है?
हाइड्रो पावर परियोजना अर्थात जल विद्युत परियोजना, नेपाल पहाड़ पे बड़ा बसा हुआ देश है और वहाँ से बहुत सारी नदियाँ निकलती हैं। नदियों के जल से विद्युत निकालना ही हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट कहलाता है। चूँकि नेपाल ऊंचाई पर पहाड़ों पर बसा हुआ देश है, वहाँ से निकलने वाली नदियों में पानी की धार और मात्रा बहुत ज़्यादा होती है, धार तेज होती है। अगर उस पर हम जल विद्युत परियोजना हाइड्रो पावर प्लांट लगाएं तो विद्युत का कम खर्च में अधिक से अधिक उत्पादन हो पाएगा और इससे भारत और नेपाल दोनों लाभान्वित होंगे। इसी के तहत सतलुज जल विद्युत परियोजना और नेपाल में सेसा नदी है, उस पर जल विद्युत विद्युत परियोजना स्थापित करने की बात हो रही है और इस पर काम भी शुरू, सतलुज जल विद्युत परियोजना पर बहुत ज़्यादा काम हो गया है। सेसा नदी पर अभी काम शुरू किया जाना बाकी है, लेकिन आने वाले समय में वो भी हो जाएगा। और इससे बिजली की समस्या जो कहीं भी है, न सिर्फ भारत और नेपाल में इसका समाधान निकलेगा, बल्कि हम इसको और दूसरे देशों पर बेच करके भी विद्युत सप्लाई करके भी आर्थिक रूप से संपन्न हो सकते हैं।
सर, अगर सड़क निर्माण की अगर बात करें, आपने पहले भी चर्चा की, तो सड़क निर्माण जो परियोजना है उसमें भारत के द्वारा जो वित्तीय सहायता प्रदान की गई थी नेपाल को, ये क्या था और ये क्या है, इसके बारे में थोड़ा आप हमारे दर्शकों को जानकारी प्रदान करें।
जहाँ तक पहले भी मैंने बताया, भारत नेपाल को आर्थिक दृष्टिकोण से मजबूत बनाने में सदैव तत्पर रहा है और आर्थिक विकास तभी संभव है जब सड़क परियोजनाएं सुदृढ़ हों। भारत निकटतम पड़ोसी है और भारत और नेपाल की सीमाओं में पारगमन फ्री है, मुक्त है। लोग आ, बिना किसी वीज़ा पासपोर्ट के एक देश से दूसरे देश में जाते हैं। जहाँ तक भारत नेपाल में सड़क निर्माण की बात है, अधिकांशतः 95 परसेंट सड़क निर्माण का काम भारतीय कंपनियों द्वारा किया जा रहा है, क्योंकि भारत निकटतम देश है, कम खर्चे में आसानी से भारत वहाँ सड़क निर्माण कर सकता है, विकास कर सकता है। नेपाल को भी इसमें कम खर्च होता है, लागत कम लगती है और कम निवेश में इसको इसका निर्माण किया जा रहा है। इसलिए न सिर्फ सड़क, अन्य भी रेल परियोजनाओं में भी अधिकतम निवेश भारत का ही।
जी, कई यात्राएं भी हुई हैं इस संबंध को और मजबूत बनाने के लिए, कई अगर देखा जाए तो कई यात्राएं भी हुई हैं, मैं चाहूँगा उनकी आप चर्चा ज़रूर करें।
भारत और नेपाल में राजनीतिक तौर पे यात्राओं का दौर रहा है ताकि दोनों देशों के संबंध प्रगाढ़ हों और एक दूसरे के साथ मिलकर एक दूसरे की आर्थिक प्रगति में कदम से कदम मिलाकर चलें। जब भारत में प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी ने शपथ लिया था, उस समय नेपाल के प्रधानमंत्री भारत आए थे। उसके बाद भारतीय प्रधानमंत्री दक्षेस सम्मेलन में अध्यक्षता, दक्षेस सम्मेलन में भाग लेने नेपाल गए थे। उसके बाद भी, उसके बाद से अभी लुम्बिनी जो भगवान बुद्ध की जन्मस्थली है, वहाँ पे एक विशाल बौद्ध मठ की स्थापना की जानी है, जिसमें उस मठ की स्थापना में भी भारत ने अपने सहयोग देने की बात कही है। अभी अभी निवर्तमान प्रधान अभी जो प्रधानमंत्री ने शपथ ली है दिसंबर महीने में, नए प्रधानमंत्री ने शपथ ली है, उनकी अभी अभी भारत यात्रा हुई है। और ये सारी यात्राएं संबंधों को राजनीतिक, आर्थिक, सामाजिक, धार्मिक सभी दृष्टिकोणों से संबंध प्रगाढ़ करने की दिशा में ये सारी यात्रा यात्राएं हो रही हैं।
जी सर, अलग अलग क्षेत्रों में हमने बात की कि विकास योजनाओं में जो है भारत ने नेपाल का साथ दिया है। शिक्षा के क्षेत्र में भी अगर देखा जाए तो कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा योगदान जो है वो भारत के द्वारा विकास की गई, तो मैं चाहूँगा उनकी आप चर्चा करें किस तरह से शिक्षा के क्षेत्र में जो है वो भारत जो है वो विकास योजनाएँ।
आपने बात की शिक्षा की, शिक्षा सभी तरह के विकास और आर्थिक संबंधों का आधार है। अगर हमारे पड़ोसी देश के बच्चे और नागरिक शिक्षित होंगे तो हम भी सुदृढ़ और मजबूत होंगे। इन मुद्दों को ध्यान में रखकर, इन बातों को ध्यान में रखकर भारत सरकार ने नेपाल के निवासियों और बच्चों के शिक्षा के प्रति विशेष ध्यान दिया है। चूँकि पारगमन से संबंधित कोई बाधा नहीं है, वहाँ के बच्चे या भारत के लोग बिना किसी बाधा के एक दे, एक देश से दूसरे देश जा सकते हैं। तो इस संबंध में कहना है कि नेपाल के बच्चे और नागरिक जो भी हैं भारत में शिक्षा ग्रहण करने के लिए स्वतंत्र हैं। वो निर्बाध रूप से भारत में स्थित विभिन्न विद्यालयों, विश्वविद्यालयों, महाविद्यालयों, इंजीनियरिंग कॉलेज, मेडिकल कॉलेज में शिक्षा ग्रहण कर रहे हैं और इसके लिए भारत सरकार की तरफ से कोई बाधा नहीं है। विभिन्न यूनिवर्सिटियों में, विभिन्न विश्वविद्यालयों में <clears throat> वे विभिन्न प्रकार के पीएचडी या अन्य तरह की शिक्षाएँ प्राप्त कर रहे हैं। इसी तरह भारत के लोग भी नेपाल में स्थित मेडिकल कॉलेज या इंजीनियरिंग कॉलेज में भी शिक्षा प्राप्त कर रहे हैं। वहाँ भी इनके लिए जैसे कुछ जगहों पे कुछ विश्वविद्यालयों में तो उनके लिए सीटें आरक्षित भी की गई हैं। इसी तरह नेपाल के भी कुछ विश्वविद्यालय हैं, मेडिकल कॉलेज हैं, जहाँ भारतीयों के लिए सीटें आरक्षित है। आरक्षित सीटों के रिक्तियों के सीटों के अलावा भी भारत के लोग नेपाल में इंजीनियरिंग और मेडिकल कॉलेजों में शिक्षा प्राप्त कर रहे हैं और नेपाल के लोग भी भारत में निर्बाध रूप से शिक्षा प्राप्त कर रहे हैं। इसमें किसी तरह का कोई दोहरा मापदंड नहीं है, किसी तरह की कोई बाधा नहीं है। और अगर इसी तरह संबंध बढ़ता रहा, इसी तरह शिक्षाएँ प्राप्त होती रही तो दोनों देश भविष्य में और अत्यधिक गहरे संबंधों से जुड़ जाएंगे।
सर, अक्सर कहा जाता है जो भारत और नेपाल का जो संबंध है वो रोटी बेटी का संबंध है। आ, कैसा संबंध है ये रोटी बेटी का संबंध? मैं चाहूँगा इस पर आप थोड़ा रोशनी डालें हमारे दर्शकों को इसके बारे में।
हाँ, आपने बिल्कुल सही कहा, भारत और नेपाल के बीच रोटी बेटी का संबंध है। रोटी बेटी शब्द ही हमारे संबंधों की प्रगाढ़ता को दर्शाता है। रोटी खान पान से संबंधित है, हमारे आहार व्यवहार से संबंधित है, और बेटी मतलब ये सामाजिक और आ, सामाजिक रूप से संबंधित है। हमारा खान पान का जो खान पान का जो तरीका है या ये है एक समान है, और सबसे हमारे वैवाहिक संबंध एक दोनों देशों के साथ हैं। हमारे यहाँ के लड़कियों की शादी नेपाल में हो रही है। नेपाल के नेपाल और भारत में वैवाहिक संबंध है। वैवाहिक संबंध स्थापित हुए हैं। इस कारण से हमारी दोस्ती और मजबूत हुई है। रोटी बेटी मीन्स हमारे यहाँ खान पान और नेपाल का खान पान। बेटी का अर्थ कि हमारी बेटी नेपाल में है, नेपाल की बेटी हमारे यहाँ है। तो रोटी बेटी का संबंध कहने के लिए हम लोग भौगोलिक रूप से दो अलग-अलग देश हैं, लेकिन सामाजिक और सांस्कृतिक रूप से हमारा खान पान, हमारा परिवेश, विचारधारा, वैवाहिक संबंध एक दूसरे के साथ जुड़ा हुआ है, जिस कारण से रोटी और बेटी का संबंध है। और ये विश्व के किसी अन्य देश में आपको इस तरह का संबंध नहीं मिलेगा कि पारगमन रहित, पारगमन में बाधा रहित जो हमारी भौगोलिक सीमा है, उस कारण से ये संबंध और प्रगाढ़ हो रहा है।
आ, सर, हमने ऐतिहासिक दृष्टिकोण से बात की जो मैत्री संबंध है उसकी। अगर वर्तमान परिदृश्य की बात करें तो ऐसे देखा जा रहा है कि जो संबंध है वो दिन प्रतिदिन और प्रगाढ़ होता जा रहा है, अलग अलग योजनाओं के कारण, अलग अलग विकास यात्राओं के कारण और कई तरह की चीज़ें हैं जिनके कारण और जो है ये संबंध जो है वो और प्रगाढ़ होता जा रहा है। हर परिस्थिति में जो है वो भारत जो नेपाल की सहायता करता है। तो अगर वर्तमान प्रदेश की बात करें तो क्या स्थिति है अभी और किस तरह के संबंध और मजबूत हो सकते हैं, जिस तरह से देखा जा रहा है कि जो स्थिति, जो संबंध है वो और मजबूत अभी फिलहाल है? जी।
हमारे और नेपाल के संबंध बहुत प्रगाढ़ हैं और ये निरंतर प्रगाढ़ता की ओर बढ़ रहे हैं। यद्यपि वर्तमान राजनीतिक परिवेश में कुछ चुनौतियाँ हैं, चुनौतियाँ एक दो सीमा से संबंधित चुनौतियाँ हैं या नेपाल के दूसरे पड़ोसी राष्ट्र के साथ संबंधों के साथ कुछ चुनौतियाँ हैं या अन्य थोड़ी बहुत आर्थिक रूप से समस्याएँ हैं, लेकिन फिर भी भारत ने नेपाल को अपना पड़ोसी मानते हुए और पड़ोसी है और पड़ोसी मानते हुए उन सब मुद्दों पर विभिन्न स्तरों पर चर्चा करके उन चुनौतियों को दूर करने का प्रयास किया है और बहुत हद तक दूर कर लिया गया है। और भारत इन सब चुनौतियों और राजनीतिक परिवेश के बावजूद नेपाल का हमेशा सहयोग करता है। भारत के लिए नेपाल एक ऐसा देश है जो भारत को एक मतलब नेपाल भारत के लिए एक बफर स्टेट की तरह है। तो इस कारण से भारत नेपाल की सहायता करना भारत के लिए एक चुनौती नहीं, एक दोस्ती में आगे बढ़ने वाला कदम है। नेपाल कभी-कभी नहीं चाहते हुए भी भारत ने नेपाल की सहायता की है। और जैसे अभी अपने हमने रामायण सर्किट की बात की, रामायण सर्किट अभी लेटेस्ट मतलब अद्यतन उदाहरण आपने कहा, या अभी जो वर्तमान प्रधानमंत्री बने हैं नेपाल के, उनकी भारत यात्रा, या भारत के बच्चों का नेपाल जा कर के वहाँ शिक्षा के क्षेत्र में अभी भारत के कुछ बच्चे नेपाल जा कर के शिक्षा के लिए अपना योगदान दिया है। तो ये सब उस संबंध को की प्रगाढ़ता बढ़ाने की दिशा में एक कदम है।
सर, हमने कोविड 19 महामारी की बात की, भूकंप की बात की, कई बार बाढ़ जैसी स्थिति भी उत्पन्न होती है, उसमें भी जो भारत है वो सहायता प्रदान करती है। तो किस तरह से उस वक्त जो है भारत सहायता प्रदान करती है और क्या-क्या चीज़ें और शामिल होती है, मैं चाहूँगा उसकी आप ज़रूर चर्चा करें।
सच्चे मित्र होने के कारण भारत ने विभिन्न परिस्थितियों में नेपाल की सहायता की है। आपने बात की बाढ़ की। नेपाल में जब भी बाढ़ की विभीषिका आई है तो उस विभीषिका से न सिर्फ नेपाल प्रभावित हुआ है बल्कि भारत भी प्रभावित हुआ है। भारत प्रभावित होने के बावजूद नेपाल के लोगों की बाढ़ की विभीषिका में भारत ने सहायता की है। उन्हें वहाँ अपने लोगों को भेज करके उनको सुरक्षित जगहों पे पहुँचाना, उनके खान के पान की व्यवस्था करना और अन्य सुविधाएँ, दवाई हो जो भी हो, उन्हें सहायता प्रदान की है। आपने बाढ़ की बात की तो एक ये थोड़ा सा संबंधों में थोड़ा विवादित मुद्दा रहा है, लेकिन फिर भी कुछ दिनों से दोनों सरकारों ने मिल बैठ करके नदियों के जल को कैसे नियंत्रित किया जाए और कैसे दोनों देश बाढ़ की विभीषिका से बचे रहें। नेपाल में भी बाढ़ नहीं आए, भारत भी नेपाल के नदियों से आने वाले पानी से के खतरे से बाढ़ से बच जाए, इसको देखते हुए भारत ने प्रयास किया है। और हमें आशा ही नहीं, पूर्ण विश्वास है कि आने वाले समय में दोनों देशों की राजनीतिक दूरदर्शिता और संबंधों की प्रगाढ़ता के कारण ये बाढ़ की विभीषिका का जो नेपाल सामना करता है और उस कारण से भारत को भी इसका सामना करना पड़ता है, इससे हम उबरने में सक्षम होंगे।
सर, जो रिश्ता है, जो मजबूत रिश्ता है, जो दिन प्रतिदिन और प्रगाढ़ होता जा रहा है, कई सेवाएं हैं, जैसे अगर बस सेवा की बात कर ले, रेल सेवा की बात करें, ये भी एक कारण है जो ये रिश्ता जो है वो और मजबूत होता जा रहा है। मैं चाहूँगा इसके बारे में आप क्या कहेंगे?
विगत वर्षों में भारत नेपाल में प्रगाढ़ता और अभिन्न दोस्ती का कारण ये यातायात के साधन रहे हैं, आवागमन के साधन रहे हैं। अभी फ़िलहाल भारत और नेपाल के बीच रेल संधि हुई, जिससे भारत और नेपाल के बीच रेलवे परियोजना चालू हुई। भारत और नेपाल की 1850 किलोमीटर लंबी सीमा पाँच राज्यों से गुजरती है और विभिन्न राज्यों में जो एक दूसरे देश में जाने के लिए सुविधाएँ हैं, उस तरह वहाँ पे कोई बाधा नहीं है। इस तरह से बस सेवाओं का तो पहले से भी है, बस सेवाएँ पहले से भी चल रही हैं, लेकिन फ़िलहाल भारत ने विशेष तौर से भारत नेपाल के बीच बस सेवा और रेल सेवा शुरू की है और इन सेवाओं के शुरू होने से भारत और नेपाल के बीच आवागमन और सुगम हो गया है और आने वाले समय में ये और अधिक मजबूत संबंध की ओर इशारा करता है। न सिर्फ मजबूत संबंध होंगे बल्कि आर्थिक दृष्टिकोण से और टूरिज्म के दृष्टिकोण से ये एक दोनों देशों को आर्थिक रूप से सक्षम बनाने में सफल सिद्ध होंगे।
सर, आपका बहुत बहुत धन्यवाद, आप इस चर्चा में शामिल हुए, हमारे दर्शकों को तमाम जानकारी दी, भारत नेपाल की जो मैत्री संबंध है उसके बारे में तमाम जानकारी देने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
धन्यवाद सर, बहुत बहुत thank you.
आज के अंक में हमने बात की भारत नेपाल मैत्री संबंध की, किस तरह से यह संबंध की शुरुआत हुई और किस तरह से और दिन प्रतिदिन यह संबंध प्रगाढ़ता की ओर बढ़ता गया। अगले अंक में फिर मिलेंगे इसी विषय के साथ एक नए पहलू पर चर्चा करने के लिए। तब तक के लिए मुझे यानी विकास कुमार मिश्रा और मेरी पूरी टीम को दीजिए इजाज़त। पर आप देखते रहिए डीडी बिहार। नमस्कार।